हेलो दोस्तों मैं हूँ मिस्टर लेवन और मैं आज आपको एक फ्री और बेस्ट एप यूसेज एप के बारे में बताने वाला हूँ इसमें इतने सारे भर भर के फीचर दिये गएंगे आप पूछो ही मत तो इसका नाम है एप यूसेज मैनेजर ट्रैकर और ये सिर्फ चार पांच एमबी का ही है तो चलिए पहले एप ओपन करते हैं तो पहले यूसेज हिस्ट्री देखेंगे तो इसमें पहले टाइम लाइन विव इसमें आप हर एक से हर एक सेकेंड में कब क्या और कौन सा एप ओपन क्या है ये सारा डिटेल में दिया होगा कभी स्क्रीन आफ कब आउन पूरा टाइम स्टैम के साथ दिया रहेगा तो आप इससे यह भी पतर लगा सकते हैं कि किसी ने आपका फोन पकड़ा था तो क्या यूज किया इस तरह भी आप इसका यूज कर सकते हैं फिर यहां साइड में डिटेल विव इसमें आप कैलेंडर से किसी भी स्पेसिफिक डेट का एप यूसेज देख सकते हैं जैसे मैं 5 March का देख रहा हूं यहां पर यहां पर बार चार्ट वीव भी दिया हुआ है केटिगरी व्यू भी है कुछ एप्स का एक केटिगरी बना के उसका डेटा यूसेज और यहां पर डाइजेस्ट दिया गया तो डाइजेस्ट में आप 5 March को आपने नॉर्मल दिनों के बत और कितना परसंट जादा फोन यूस किया या कितना परसंट कम यूस किया यहां पर आपको पता चल जाएगा या किसी एप का कितना बार ओपन किया या कितना बार उसको यूस किया फिर यहां पर आप Most Used Apps और Most Visited Apps भी देख सकते हैं कि किस का आपने जादा यूस किया या किस को कितनी बार ओपन किया अब जैसे ही नीचे आते हैं आप पूरे week का देख सकते हैं पूरे week में आपने किस app को जादा अस्तमाल किया, किस को कम किया और यहाँ पर आप पूरे week में specific date का uses bar के रूप में एक दिन में कितना use किया यह भी देख सकते हैं और यहाँ पर heat map यह भी है तो जैसे रात 12 बज़े से फिर अगले दिन के रात 12 बज़े तक आप कितने time पे सबसे ज़्यादा phone use करते हैं उसे आप heat map के द्वारा देख सकते हैं यह पूरे week का detailed view है यहाँ पर मैंने mail का बहुत ज़्यादा use किया क्योंकि उससे मैं online classes चलती थी दिन भर whatsapp और meet पे लगा रहना हुआ करता था बस अब चलते हैं installation history की तरह मतलब आपने किसी भी app को किस दिन कितने time ने install या ने install किया यह भी आप जान सकते हैं या किसे ने अगर अने थिकली आपके phone में कुछ इंस्टॉल कर दिया तो उसकी history भी यहां पे रहेगी और आपको पता चल जाएगा तो आप किसी भी specific के लिए किसी भी app का देख सकते हैं ऐसा भी है यह उपर जो दिखाई दे रहा वो एक दिन गया और जो नीचे इसके बाद जो दिख रहा है वो पूरे week का है यहां पे आपको over usage reminder भी मिल जाएगा जिसे कि किसी भी app का आप ज़्यादा यूज करते हैं तो उसको limit करने के लिए आप app select करें फिर उसके लिए time set करें कि इतने से ज़्यादा यूज नहीं करना है यह सब category usage भी है लाइक social media एप का पूरे category बना सकते हैं और इतना ही यूज करना है इसा time set कर सकते हैं device usage मतलब पूरे phone का usage device check मतलब इतने बार ही open कर सकते हैं और नीचे आप अगर कोई quad डलना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं जो over usage पर आपको remind करा है यहाँ पर overused दिखाई दे रहा है 30 मिनटे पर मैंने 55 मिनट यूज किया है और इसके जो बाकी features है वो मैं Swords में upload कर दूँगा यह settings हैं कितने month का data देखना है आप अपने phone में पिछले 3 month तक का data देख सकते हैं अगर ज्यादा देखना है तो फिर तूसके लिए आपको pro version लेना पड़ेगा आगे आपको ignored usage किन apps का data यहाँ पे नहीं देखा जा रहा वो सब और category भी edit कर सकते हैं आप यहाँ पे जैसे वहाँ हमने देखा था तो यह uses आपका important data हो गया तो उसके लिए यहाँ पे pin भी available है तो अपने हिसाब से आप pin set कर सकते हैं तो बस आज के लिए बस इतना ही तो अगले दिन मिलते हैं किसी एक नए app और नए trick के साथ